प्यारे बच्चों, आज की इस गनित कक्ष्या में आपका एक बार फिर से स्वागत है हमने अपना दूसरा अध्याय, दूसरा चैप्टर शुरू किया था, जिसमें 6 एक्सरसाइज थी उसी करम को आगे बढ़ाते हुए, आज हम उस चैप्टर की अंतिम एक्सरसाइज पे आए हैं और आप लोगों ने, मुझे उमीद है, आप लोगों ने भी बड़े अच्छे से इस चैप्टर को समझा है कोई भी आपके कमी नहीं रही है तो आज हम इस अंतिम एक्सरसाइज को भी करके इस चैप्टर को पूरण करेंगे इस अंतिम एक्सरसाइज में हमारे पास जो सवाल है, वो है कि रेखिक रूप में बदले जाने वाले समीकरण ऐसे समीकरण जो रेखिक रूप में बदले जाएं ये एक step और पट गया, कोई दिक्कत नहीं है तो इसके लिए मैं example लेता हूँ जैसे 8x minus 3 और इस सारे के बटे में 3x बराबर 2 अब ही ये रेखिक रूप में नहीं है क्योंकि इसके 5 और हर धिन के रूप में है ये तो इसको सरल करें इसको सरल करने के लिए क्या करना है हमने एक step ये फाल्तू होगा हमारे पास 3x को उधर ले जाएं 3x यहां भाग में है उधर जाके ये हो जाएगा गुना में तो हमारे पास यहां क्या बचेगा 8x minus 3 बराबर 2 गुना 3x अब इसको 8x minus 3 बराबर 2 गुना 3 दो तिया 6 6x अब वही के लिए हमने फिर करनी है चर एक तरफ एक तरफ तो इस 6x को हम इधर ले आएं और 3 को उधर ले जाएं बराबर है के उपर से जड़ियत जाएंगे तो इनका चिन अवश्य बदलेगा तो यहां 8x minus 6x और उधर जाके यह minus 3 का हो जाएगा प्लस 3 यहां 8x minus 6x हमारे पास बचगे 2x बराबर 3 अब इस 2 को भी उधर ले जाएं 2 यहां गुणा में है उधर जाके भाग में बार बार के रहा हूंने भाग वाड़ा गुणा में गुणा वाड़ा भाग में तो इस 2 को गुणा में हुदर ले जाएं यह भाग में होगा यहां बच जाएगा हमारे पास x बराबर 3 बटे 2 अब यदि इस 3 बटे 2 में कुछ कटता है आपस में तो उसको काट देंगे और नहीं कटता है तो यह as it is रह जाएगा हमारे पास तो हमारा यहां देखते हैं कुछ भी नहीं आपस में कटता तो इसका यही आंसर दे जाएगा इसको हम आंसर कहेंगे इसका और या ज्यादा करें तो यह अनुचित बिन है अनुचित बिन कार्थ है अंस बड़ा हो हर छोटा हो इसको मिश्रित बिन में हम बदल देंगे मिश्रित बिन में क्या होगा सही बना देंगे इसके एक सही एक बटे दो ऐसे भी इसको लिख सकते हैं जोंसा आपको ठीक रहे अब इसी करम में मैं एक और एक्जामपल लेता हूँ उस एक्जामपल में क्या है अमारे पास उस एक्जाम्पल में हमें दिया है एक प्रीमे संख्या का हर उसके अंस से आठ अधिक है अब देखो कैसे करना है ये वही बात होगी जो हम रेखिक समी करणों के अनुपरियो दो कॉइंट दो और दो कॉइंट चार में हमने सीखे थे एक प्रीमे संख्या का हर हर कौन सा होता है उपर वाले को अंस नीचे वाले को हर हर अंस से आठ अधिक है कौन सा अधिक है हर अधिक है अंस से अंस छोटा है यदि अंस में 17 जोड दिया जाए तथा हर में से एक घटा दिया जाए तब हमें तीन बटे दो प्राथ होता है वहे परीमे संख्या ग्याद कीजिए इस परीमे संख्या में अंस छोटा था मैंने पहले भी कहा था छोटे को पहले माने तो माना परीमे संख्या का अंस हमने ले लिया उसको X हर इस से आठ अधिक है तो परीमे संख्या का हर इस से आठ अधिक तो X में आठ जोड़ देंगे X जमा आठ अब संख्या क्या बन गई संख्या संख्या आपको पता है अंस बटे हर यानि की X बटे में X जमा आठ अब इस रखम में और क्या दिया है में कहा है यदि अंस में सतरा जोड दिया जाए परसन के अनुसार According to question परसन के अनुसार अगर अंस में सतरा जोड दिया जाए तथा हर में से एक गटा दिया जाए क्या करें हम अंस में सतरा जोड दिया और हर में से एक गटा दिया एक्स जमा आठ इस में से एक गटा दिया तो हमें तीन बटे दो प्राप्त होता है तो ये चीज़ किसके बराबरा जाती है तीन बटे दो वह संख्या ग्याद करो यानि कि हमने अंस भी ग्याद करना है और उस अंस में आठ जोड के उसका हर भी ग्याद करना है तो यहां अब हम सरल करें तो एक्स जमा सत्रा बटे में इस ब्रैकेट को खूल लें इसके बाहर कोई निसान नहीं तो अंदर ऐसे ही रह जाएंगे ये सारी चीज़ें एक्स जमा आठ गठा एक बराबर तीन बटे दो आठ में से एक गया तो अमारे पास क्या आएगा साथ तो अमारे पास आगया अब एक्स जमा सत्रा बटे में एक्स जमा साथ बराबर तीन बटे दो अब इनके उपर एक से ज्यादा संख्या है तो ब्रैकेट अवश्य लगा दें ताकि कोई संख्या छूट ना जाए गुणा करते वक्त अब यहां हम एक बात सीखते हैं क्रोस मल्टिपलिकेशन का मतलब आर पार गुणा आर पार गुणा कर लें आर पार गुणा का मतलब इसको इससे गुणा करते हैं और इसको इससे गुणा करते हैं इसको दो से गुणा करें तो दो से गुणा करें तो यह आगया हमारे पास दो गुना में X जमा 17 बरावर तीन को हिस्ते गुना करते एक्स जमा 7 खोल लें दो एक्स जमा 37 बरावर तीन एक्स जमा 21 अब इसको चर एक तरफ एक तरफ सिंपल बन गी अब तो ये तो दो एक्स गटा तीन एक्स बरावर 21 गटा में 36 गटा का X बरावर गटा के 13 गटा से गटा कट गया अब जब गटा से गटा कट गया तो हमारे पास अब क्या बचा इसको हम एक बार साफ कर लें थोड़ा सा उपर से क्योंकि नीचे जग है नहीं बची हमारे पास आगया X बरावर 13 और X क्या माना था हमने? संख्या का अंस इसका मतलब उस संख्या का अंस तो आ गया 13 अंस आ गया 13 और हर जैसे की हमारी रकम में दिया था कि अंस से आठ अधिक है तो इसमें 8 जोड दें तो हर आ जाएगा तो हर जिखेंगे अब इसका हर बरावर इस संख्या में 8 जोड दें तेरा जमा आठ बड़ाबर 21, अब हमारी संख्या का अंस तो आ गया 13 और हर आ गया 21, इसका मतलब हमारी संख्या आ गया अंस बटे हर, अंस बटे हर का मतलब 13 बटे 21, ये हमारा आंसर आ गया. तो प्यारे बच्चों, आज हमारा ये चैप्टर खतम हुआ, मुझे उमीद है आपको अच्छी परकार से ये समझ आया होगा, अगर फिर भी कोई कमी है, तो आप कभी भी मेरे से संपर्थ करके इस बारे में अपनी संका दूर कर सकते हैं, मैं हर समय आपके लिए हाजिर काम अपना कोई और टॉपिक, संभावत है, दो के बाद तीसरा चैप्टर लेंगे और उसके बारे में पढ़ेंगे, तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, ताकि आपकी कोई भी कक्ष्या बीच में छूटे ना सभी काम आपका सुचारू डूप से होत रहें, तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, लाइक अवश्य करें और इसका बैल का आइकन अवश्य दबाएं, ताकि सबसे पहले आपको सूचना मिलती रहें, धन्यावाद.